मिथुन रासी बालों का आने बाला दिन यानी की इग्यारह मई 2021 का दिन कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने बाला हूँ इग्यारह मई 2021 के पंचांग के बारे में आज तिथी है अमावस्या नक्छत्र है भरनी पक्छ है क्रिस्न पक्छ दिन है मंगल वार आने बाले शमय में सुर्ज उद्य का समय है पांच बजी के तैंटीस मिनट में सुर्ज अस्त का समय है साथ बजी के दो मिनट में रितु है ग्रिस्म आज का दिन काल है तेरह घंटे 28 मिनट 56 सेकेंड का महिना है वैसाख आने बाले शमय में सुभ समय सुरू होता है इग्यारह बजी के पचास मिनट एम से बारह बजी के पचास मिनट पीम तक असुभ समय सुरू होता है आठ बजी के 14 मिनट एम से नौ बजी के 10 मिनट एम तक राहुकाल सुरू होता है तीन बजी के 49 मिनट पीम से पाँच बजी के 21 मिनट पीम तक दिसासूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के अंत में आपके आने बाले शमय का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग एबं भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी सुने ताकि आपका आने बाला शमय बिहतर एबं सांधार हो सके मित्रों सबसे पहले मैं आपसे बात करने बाला हूँ आपके प्रेम जीवन के बारे में मित्रों आने बाले शमय में आपका प्रेम जीवन बहुत जयादा रोमांचक एबं बिहतर होगा आने बाले शमय में यदि आप अपने प्रेमी या अपने प्रेमी का से मुलाकात करते हैं तो आपका प्रेम संबंध बहुत जयादा रोमांचक एबं मजबूत होगा मित्रों आप में से जो भी जयातक बेपाड़ी हैं कारोबाड़ी हैं तो आने वाले शमय में आपको अपने बेपार के छित्र में अपने बेभार अपने वानी के उपर में बहुत ज्यादा काबू करना होगा क्योंकि आने वाले शमय में यदी आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके बेपार के छित्र में पड़ेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा मित्रों आने वाले शमय में यदि आपके बैवाहिक जीवन की बात कड़ें तो बैवाहिक जीवन के द्रिष्टी कौन से आपका शमय बहुत जयादा मजबूत एबं बिहतर होगा मित्रों आप में से जो भी जयातक छात्र हैं बिद्यार्थी हैं तो आने वाले शमय में आपको अपने पढ़ाई लिखाई के उपर में बहुत जयादा ध्यान देना चाहिए आने वाले शमय में आपको अपने पढ़ाई लिखाई में समय के दुरुप योग से बचना चाहिए क्योंकि आने वाले शमय में यदि आप अपने कीमती समय को बड़बाद करते हैं तो आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए मित्रो आने वाले समय में आपके लिए भाग्यसाली रंग है सिल्बर एबम सफेद आपके लिए भाग्यसाली अंक है तीन यनी की थिरी मित्रों आने बाले शमय में आपको अपने समय को बिहतर एबं सांदार बनाने के लिए आपको बाबा भैरब की पुजा करनी चाहिए यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने बाला शमय बहुत जियादा मजबूत एबं बिहतर होगा तो मित्रों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें इबं इस वीडियो के नीचे जै बाबा भैरब कमेंट कर दें एबम इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद